सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। सोना चांदी ना मांगू ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू, मुझे कर दे Roshan तू।
जय मसीह की बहनों और भाइयों and welcome once again to Kalaam with Roshan मैं आपका होस्ट रुमेल और एक बार फिर यहाँ पे पास्टर Roshan के साथ मैं हाजिर हूँ और आप तक हम खुदावंद का कलाम लेके आए। पास्टर जी, आज किस टॉपिक पे आप कलाम दे रहे हैं?
आज हम जिस टॉपिक पर बातचीत करने जा रहे हैं वो भी अमाल की किताब से है और इसमें रसूलों का किरदार जो है इब्तिदाई कलीसिया की तरक्की में उस पर हम बातचीत करेंगे।
तो इस कलाम की जो रीडिंग है और आपने कहा अमाल की किताब है इससे पहले भी आप अमाल की किताब को कवर कर रहे थे तो इस पैसेज का कॉन्टेक्स्ट क्या है? तो वो जो पिछला सब्जेक्ट कर रहे थे ये क्या उसकी कोई कंटिन्यूएशन है या आपने कोई जंप किया टॉपिक?
जी नहीं, इसमें मैंने कोई जंप नहीं किया क्योंकि ये उसी की कंटिन्यूएशन है, क्योंकि अमाल की किताब जो है वो है ही कंटिन्यूएशन में। एक एक बात जो है कलीसिया की तरक्की के हवाले से वो Yesu के आसमान पर उठाए जाने से लेकर और अब तक जो है वो कंटिन्यूएशन में ही चल रही है।
अच्छा।
इसीलिए हम गौर करना चाहते हैं ताकि कलीसिया की जो है वो तरक्की हो और कलीसिया जो है आज की जो कलीसिया वो जाने और समझे कि हम कहाँ हैं। तो इसलिए वो हमने पिछला जो सबक था वो हमने ख़त्म किया था स्तिफनस की शहादत तक, और हम अब स्तिफनस की शहादत से आगे बढ़ेंगे और खुदा के कलाम को लेकर उस पर सीखेंगे। जी।
चलिए ठीक है, तो कौन सा पैसेज है जो हम रीड करें?
जी, अमाल और उसका आठ बाब और उसकी पहली आयत से लेकर और उसकी चौदह आयत तक।
अच्छा, तो आप चाहते कि मैं पूरा पढ़ूँ या कुछ पर्टिकुलर वर्स पहले करूँ?
जी जी निसारा पढ़ ले तो अच्छा, ताकि अच्छी तरह से समझ आ जाए बातचीत जो है।
चलिए ठीक है। Acts chapter 8 verses 1 to 14. And Saul approved of their killing him. On that day a great persecution broke out against the church in Jerusalem, and all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. Godly men buried Stephen and mourned deeply for him. But Saul began to destroy the church, going from one house to house. He dragged off both men and women and put them in prison.
Those who had been scattered preached the word wherever they went. Philip went down to a city in Samaria and proclaimed the Messiah there. When the crowds heard Philip and saw the signs he performed, they all paid close attention to what he said. For with shrieks, impure spirits came out of many, and many who were paralyzed or lame were healed. So there was great joy in that city. Now, for some time, a man named Simon had practiced sorcery in the city and amazed all the people of Samaria. He boasted that he was someone great, and all the people, both high and low, gave him their attention and exclaimed, This man is rightly called the great power of God. They followed him because he had amazed them for a long time with his sorcery. But when they believed Philip, as he proclaimed the good news of the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Simon himself believed and was baptized, and he followed Philip everywhere, astonished by the great signs and miracles he saw. When the apostles in Jerusalem heard that Samaria had accepted the word of God, they sent Peter and John to Samaria.
Amen. तो हम यहाँ, हमने अभी ये देखा है कि जो कलीसिया थी उन पर एक बड़ा जुल्म बरपा हो गया, और ये जुल्म जो था ढाने वाले जो थे वो यरूशलेम के लोग थे। जैसे मैंने आपको बताया कि यरूशलेम में जो कलीसिया थी, अफ्रीकन कलीसिया जो थी, वो उन पर ये जुल्म ढाने के लिए आगे बढ़े थे, जिनके साथ अपोस्टल पॉल जो थे वो भी शामिल हो गए थे। तो इसीलिए वहाँ हम देखते हैं कि कलीसिया पर बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ और वो वहाँ से भाग गए, ठीक है, और वो परागंदा हो गए, यानी फैल गए। जैसे कोई उनका कोई डायरेक्शन नहीं थी, जिस डायरेक्शन में किसी को वो मुंह उठाया वो उस तरफ को निकल गए। तो ये जब निकल गए वहाँ से तो वो कहाँ गए हैं? खुदा का कलाम हमें बताता है कि वो लोग जो थे यहूदिया में और सामरिया में गए।
तो जब वो स्कैटर हुए थे तो उसका रीज़न क्या था कि खाली परसिक्यूशन थी या कुछ और भी रीज़न था?
नहीं, असल में जो अगर हम गौर से देखें इस बात को तो लगता तो यही है कि वो परसिक्यूशन के वजह से वहाँ से निकले थे, लेकिन अगर हम गौर करें तो ये खुदा का इंतज़ाम था, ये खुदा का प्लान था, ये खुदा की वो क्या कहना चाहिए स्ट्रेटजी थी, जिसके ज़रिए से लोगों ने आगे जाके खुदा के कलाम को फैलाना था। क्योंकि अगर हम बैठे रहते यरूशलेम में ही, मसीही जो जो रसूल थे और जो कलीसिया थी, अगर वो यरूशलेम में ही बैठी रहती तो खुदा का कलाम आगे बिल्कुल न बढ़ता, क्योंकि मसीह Yesu ने आसमान पर जाने से पहले रसूलों के अमाल और उसके पहला पहले बाब की और उसकी आठवीं आयत में खुदा ने इस तरह से फरमाया। खुदा Yesu के अल्फाज हैं ये जी, गौर से सुनिएगा। जी।
So Acts chapter 1 verse 8.
Hmm.
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
hmm. सो खुदावंद Yesu का प्लान ये था, खुदावंद Yesu का प्लान ये था कि वो यरूशलेम से निकलेंगे और सारे यहूदिया में वो खुदा का काम करेंगे और सामरिया में खुदा का कलाम पहुंचेगा और फिर इन तीन जगहों से पूरी दुनिया में खुदा का कलाम पहुंचना था।
Hmm. Or Samaria. Hmm.
ठीक है, तो इसीलिए ये खुदा का वो इंतज़ाम था जिसके तहत खुदावंद के लोगों पर जब वो परसिक्यूशन आई, जब वो दुख की घड़ी आई, जब वो तकलीफ़ आई, तो फिर उन लोगों ने तरक्की की। मैं एक मिसाल देना चाहता हूँ। मैं अगर अपने बचपन को देखूँ तो उस वक्त सेवेंटीज़ में और सिक्सटीज़ में पाकिस्तान में और इंडिया में सब लोग इकट्ठे रहते थे, सारे मज़ाहिब के लोग इकट्ठे रहते थे, बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ कोई उनका झगड़ा नहीं, कुछ नहीं, एक दूसरे की जो मजहबी रसूमात में भी हिस्सा लेते थे, सब कुछ इकट्ठे करते रहते थे। और चर्चेस में उस तरह से अटेंडेंस नहीं थी जैसी अटेंडेंस और जैसी Church की तरक्की जो है वो जब से एटीज़ में ये जब Church पर परसिक्यूशन शुरू हुआ, उसके बाद से जो Church ने तरक्की की है, अब खुदा के फजल से अपने एशियाई मुल्कों में चर्चेस भरे हुए हैं, क्योंकि हिंदुओं की तरफ से भी, सिखों की तरफ से भी और मुसलमानों की तरफ से भी उन्हें परसिक्यूशन का सामना, जब परसिक्यूशन का सामना हुआ तो फिर खुदा के कलाम की जो मजबूती है हमारे दिल में इस तरह से आती है कि वो खुदा के कलाम के मुताबिक ही हमारे साथ ये सब कुछ हो रहा है। तो ये इस वजह से फिर वो लोग बाहर निकले, जो सामरिया में, यहूदिया में निकले और वहाँ खुदा का कलाम फैलता गया। जी
तो आपने अभी डिस्क्राइब किया कि बहुत से लोग जो स्कैटर हो गए थे और इधर उधर चले गए थे, जुडिया में गए, समारिया में गए और उन्होंने कलाम शेयर किया। तो इस पूरे वक्त में अपोस्टल क्या कर रहे थे, रसूल क्या कर रहे थे इस, इस पूरे वक्त में?
जी, तो चौथी आयत में इस तरह से लिखा है, बस जो परागंदा हुए थे वो कलाम की खुशखबरी देते फिरे। ठीक है, जो लोग वहाँ से निकले थे वो सिर्फ वहाँ से भागे ही नहीं, वो सिर्फ जाके मतलब कि असैलम लेके नहीं बैठ गए, कहीं आराम की जगह पर नहीं बैठ गए, बल्कि उन्होंने जो काम किया वहाँ जाके खुदा के कलाम को साथ लेकर गए और लोगों तक वो सारा जो कलाम था जो उन्होंने सीखा था, जो उनको ईमान में मिला था, उसको लोगों के साथ शेयर किया और उनको जाके बताया। रसूल जो थे वो क्योंकि एक ही जगह पे रहे, क्योंकि मिसाल के तौर पे मैं कहूँगा कि रसूल जो थे वो बारह थे, ठीक है, और उसके बाद जो बड़ी जमात थी जो सब दुआ कर रहे थे, जिन्हें खुदा के पाक रूह का नज़ूल जब हुआ 120 लोग थे। तो अगर 120 लोग स्कैटर्ड हो जाएं तो वो जूडिया में और समारिया में जाके गुम हो जाएंगे, कौन उनको जाके ढूंढेगा अगर उनको ज़रूरत है तो। इसीलिए जो कलीसिया के जो बुज़ुर्ग थे, जो रसूल थे, वो पूरी काउंसिल जो थी वो यरूशलेम में ठहरी रही और वो इस बात के लिए सारा वक्त तैयार थी कि अगर Yesu उन्हें लेने के लिए आ जाए और अगर वो परसिक्यूशन के ज़रिए से अगर वो शहीद हो जाएं तो ये Yesu की गोद में जाने वाले हैं। इसीलिए उन्होंने एक जगह ठहरना पसंद किया ताकि उन लोगों की जो परागंदा हो गए, जो जगह जगह चले गए, स्कैटर्ड हो गए, उनकी वो रूहानी तौर पर लाइकली उनकी वो गाइडेंस कर सके।
आ, तो एक और सवाल था मेरा कि ऑब्वियसली जूडिया गए, वहाँ पे यहूदी लोग होते थे और वहाँ पे आ, एक तौर से खुदावंद का काम पहले से ही शुरू हुआ हुआ था। आ, फिर समारिया यहाँ पे लोग गए, लेकिन समारिया से आगे क्यों नहीं गए? समारिया पे वो क्या ख़ास बात थी कि उधर लोग गए?
जी, समरिया एक ऐसी जगह थी जो असल में तो सामरी लोग जो थे वो इज़राइली ही थे, जो बारह कबीलों में से कबीले अलग हो गए थे। यहूदिया के कबीले के के वक्त जब सुलेमान बादशाह के बेटे ने जुल्म ढाया, यूसिया ने शायद का नाम यूसिया था अगर मैं गलती ना करता, तो फिर वो जो, जो लोग थे वहाँ से उन्होंने हुकूमत जो स्प्लिट हो गई थी और इसीलिए वो जो स्प्लिटेड जो लोग थे उन्होंने यहोवा खुदा को छोड़ के और खुदाओं को अपना लिया था। वो बुत परस्त कौम थी। वो ना सिर्फ बुत परस्त कौम बन गई थी बल्कि वो जादूगर लोग भी थे। लेकिन मसीह Yesu ने अपनी ज़िंदगी में जब वो ज़मीन पर थे, उन्होंने इस बात का ख्याल रखा कि ये भी जो है खोई हुई भेड़ें हैं, उनकी तलाश में मैं आया हूँ। इसीलिए खुदा Yesu एक दफ़ा खुद सामरिया में तशरीफ़ ले गए और उस जगह सामरिया में जहाँ वो तशरीफ़ ले गए थे वहाँ एक औरत से पानी मांगा और हम सब जानते हैं सामरी औरत के वाक़या के हवाले से। और फिर उस औरत ने जाके लोगों को बताया कि देखो मुझे Christ यानी मसीह मिल गया है, क्योंकि उसने मेरी ज़िंदगी के सारे काम मुझे बता दिए। यानी जो वर्ड Of नॉलेज खुदा Yesu ने पाक रूह ने वहाँ उसके साथ बात की, उसका जो काम हुआ तो उसके सबब से वो गई, लोगों को बताया और बहुत सारे लोग जो थे वो Yesu के पास आए और उसके कलाम को सुना और Yesu कुछ दिन रहा भी वहाँ। लेकिन वो उस तरह से Yesu की शागिर्दियत में नहीं आए थे जैसा कि उन्हें आना चाहिए था। उस वक्त सिर्फ अमेज होकर वो उन्होंने Yesu को देख लिया, वो उसके साथ शामिल थे। तो फिर क्या हुआ कि जब ये जो परागंदा जो लोग थे जो वहाँ गए हैं, खुदा उन्हें सामरिया में लेकर गया और उनके साथ जो अहम शख्सियत को जिसको खुदा लेकर गया वो था फिलिप्पुस। और फिलिप्पुस जब वहाँ गया तो वो खुदा के लोगों के साथ मिलकर वहाँ सामरिया में क्या करने लगा, लोगों में मुनादी करने लगा, खुदा का कलाम बयान करने लगा। उसने अपने तक नहीं रखा, बयान करने लगा। और क्या हो रहा था कि जब वो खुदा का कलाम बयान करता था तो खुदा वहाँ मोजिज़े कर रहा था उसके ज़रिए से। और खुदा का कलाम बताता है आमाल की किताब आठ बाब की, उसके मैं पाँच छः आयत में पढ़ता हूँ। और फिलिप्पुस शहर सामरिया में जाकर लोगों में मसीह की मुनादी करने लगा और जो मोजिज़े फिलिप्पुस दिखाता था लोगों ने उन्हें सुनकर और देखकर बिला इत्तफाक उसकी बातों पर जी लगाया। ठीक है, वो उसकी तरफ मुतवज्जह हुए, उनका दिल खुदा की तरफ लगना शुरू हो गया। क्योंकि सातवीं आठवीं आयत में लिखा है कि क्योंकि बतेरे लोगों में से नापाक रूहें निकली, ठीक है, बड़ी आवाज से चिल्ला के निकली, यानी लोगों ने देखा बदरूहें निकलते हुए, ठीक है। और बहुत से मफलूज जो फालिज के मरीज थे, जो चल फिर नहीं सकते थे, जिनके हाथ या टांगे या एक साइड मर गई हुई थी, वो उठ के चलने लगे। जो लंगड़े थे वो चलने लगे। और खुदा का कलाम आठवीं आयत में कहता है शहर में बड़ी खुशी हुई। उन्हें पता चल गया कि जो Christ हमें देखने के लिए आया था उसके लोग जो हैं वो असल में वही ताकत, वही पावर रखते हैं जो Christ के पास थी।
हम्म।
ठीक है, तो इसलिए वहाँ बड़ी खुशी हुई।
फिर इसके बाद ये वर्स नाइन में एक मेंशन है किसी इंसान का, साइमन the sorcerer.
जी।
ये इसके बारे में ये आ, वैसे तो हमने क्विक रीड किया, लेकिन आप एक्सप्लेन करें कि इनकी इसकी क्या स्टोरी है कि यहाँ किस तरह खुदा ने अफेक्ट किया इसको।
जी, क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पर जो साइमन का जिक्र करने की जो ज़रूरत है, मेरा ख्याल है मुकद्दस लूका ने जो इसको यहाँ लिखा है उसकी वजह है एक, क्योंकि ये शख्स जो था ये सामरिया में एक बड़ी शख्सियत था।
हम्म।
बड़ी शख्सियत इस तरह से था कि अगर आप उसको पढ़ें नौ से लेकर बारह आयत तक तो आपको समझ में आ जाएगी बात कि ये शख्स जो था क्या करता था, जादूगर था वो। जैसा कि मैंने बताया कि सामरी लोग जो थे वो जादूगर थे, तो उनमें से एक बड़ा जादूगर जो था वो शम, शमाउन था, सीमन जो था।
हम्म।
और उन लोगों को वो भी हैरान करता था, जैसे फिलिपस के मोजिज़ात से हैरान होते थे लोग, वो भी लोगों को ऐसा हैरान रखता था और कहता था कि मैं भी कोई बड़ा आदमी हूँ।
हम्म।
ठीक है, वो भी अपने आप को कोई अंबिया की तरह से बयान करता था वो।
हम्म।
और छोटे से बड़े तक सब उसकी तरफ मुतवज्जा होकर कहते थे कि ये शख्स खुदा की कुदरत है, उसे गॉडली पावर समझते थे लोग, जबकि वो क्या कर रहा था, वो जादूगरी करता था वहाँ। तो इसीलिए उसका यहाँ जिक्र करना मुकद्दस लूका ने जब अमाल की किताब लिखी तो उसने ज़रूरी समझा कि लोगों को पता चले कि एक वो शख्स जो खुद जादूगरी करता था उसे खुदावंद Yesu ने उसकी ज़िंदगी को बदल दिया। किसके ज़रिए से? फिलिपस के ज़रिए से।
हम्म।
ठीक है, और वहाँ लिखा हुआ है कि आगे आगे अगर हम पढ़ें तो बारहवीं और तेरहवीं आयत में कि वहाँ लिखा है, जब उन्होंने फिलिपस का यकीन किया जो खुदा की बादशाही Yesu मसीह के नाम की खुशखबरी देता था, तो सब लोग ख्वाह मर्द ख्वाह औरतें बपतिस्मा लेने लगे। ठीक है, अब वो शमाउन के हाथ से निकल गए वो, और शमाउन ने भी खुद भी यकीन किया और बपतिस्मा लेकर फिलिपस के साथ रहा और निशान और बड़े बड़े मोजिज़ात होते देखकर हैरान हुआ। तो खुदा के साइंस एंड वंडर्स जो फिलिपस के ज़रिए से खुदा कर रहा था उनको वो देखकर हैरान हुआ। और उससे उसकी जो अंदर की वो आदत थी वो ये थी कि क्योंकि जादूगरी सीखी जाती है, उसके लिए स्पेशल मेडिटेशन और स्पेशल उनके लिए सबक होते हैं, तो वो समझता था कि शायद यहाँ भी कुछ ऐसा ही है, लेकिन वो उसके साथ रह रहकर सीख रहा था कि कैसे ये चीज़ें हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
जी।
तो कौन सी आयत पढ़ी?
जी, मैंने बारह तेरहवीं आयत तक मैंने पढ़ा है। जी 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 जी।
तेरहवीं आयत तक इससे आगे मैं थोड़ा पढ़ूँ। When the apostles in Jerusalem heard that Samaria had accepted the word of God, they sent Peter and John to Samaria. When they arrived, they prayed for the new believers there that they might receive the Holy Spirit.
hmm Ji
Because आगे
जी, एक मिनट। तो यहाँ जो मैं आपसे इस वक्त मैं जो मेंशन करना चाहता हूँ वो ये है कि यहाँ जिस फिलिप्पुस का जिक्र है अजीज़ो, आपको पता होना चाहिए कि ये मुकद्दस फिलिप्पुस फिलिप्पुस रसूल नहीं था ये, ठीक है। इसके बारे में मैं अगला जो हमारी मीटिंग होगी, अगली जो हमारी टॉक होगी, उसमें मैं सिर्फ फिलिप्पुस के बारे में सिखाऊंगा और बताऊंगा कि ये फिलिप्पुस कौन है और कैसे खुदा ने उसे इस्तेमाल किया है अपने मुआजिज़ात के साथ।
Hmm.
और तो यहाँ जो अब जो आपने आयत पढ़ी है, चौदहवीं आयत, उसमें हम देखते हैं कि जो रसूल थे उन्होंने जब ये सुना, यानी यरूशलेम में जब उन्होंने ये सुना कि सामरियों ने खुदा का कलाम कबूल कर लिया, तो जो रसूलों की काउंसिल थी, जो बारह लोग थे, उन्होंने मिल के क्या किया, वहाँ मुकद्दस पतरस और यूहन्ना को उनके पास भेजा। क्यों भेजा? क्योंकि वो उस वक्त तक उनमें से, क्योंकि रूहुल कुदुस, ताकि वो रूहुल कुदुस पाएं। कैसे पाएं? देखिए, मैं आपके सामने पंद्रहवीं आयत पढ़ता हूँ। उन्होंने जाकर उनके लिए दुआ की कि रूहुल कुदुस पाएं, क्योंकि रसूल दुआ और कलाम में ठहरे रहते थे और उनका जो काम था वो खुदा के पाक रूह के जो फल हैं उनकी इम्पार्टेशन के लिए वो काम करते थे, क्योंकि खुदा के साथ उनकी जो नज़दीकी थी, उन्हें उसने उनको ऐसी ताकत बख्शी थी कि वो खुदा के रूह के जो फल हैं, जो इनाम हैं, उनको लोगों में इम्पार्ट कर सकें। क्योंकि वो खुदा के कलाम के मुताबिक यहाँ जो अमाल की किताब में लिखा है सोलहवीं आयत में, क्योंकि वो उस वक्त तक उनमें से किसी पर नाजिल ना हुआ था। अब वो मसीही तो हो गए थे, लेकिन खुदा के पाक रूह से वो भरे नहीं गए थे, क्योंकि खुदा के कलाम में हम पढ़ते हैं अमाल की किताब में ही उसके जो दूसरे बाब में उसकी चालीस से सैंतालीस आयत में वहाँ हम पढ़ते हैं, वहाँ लिखा हुआ है कि और जो पतरस ने के पास जब लोग आए तो हम क्या करें, तो उसने कहा कि अपने गुनाहों का इकरार करो, तौबा करो और बपतिस्मा लो, रूहुल कुदुस इनाम में पाओगे। तो वो इनाम अभी तक इन्हें नहीं मिला था।
तो जो उस वक्त लोगों को उसी वक्त मिल गया था। सो अजीज़ों, ये जो रूहुल कुदुस का इनाम है, ये भी बहुत कम लोगों को बपतिस्मे के फ़ौरन बाद मिलता है। मुझे याद है आ, पिछले हफ्ते हमने जो ऑनलाइन जूम पर बैठ के प्रोग्राम किया था, उसमें मेरे जो खुदावंद में जो मुझसे सीखने वाले मेरे शागिर्द थे तीन, वो आए थे और मैंने अपने उस्ताद के बारे में बताया था जिनसे मैंने जिन्होंने मुझे खुदा उनके रूह की बातें इम्पार्ट की थी। तो उनमें से एक शागिर्द ऐसा था जिसका नाम हरबंस Lal इंडिया से था। तो दुबई में जब वो उन लोगों ने वहाँ बपतिस्मा लिया तो वो लोग जब इकट्ठे बपतिस्मा लेने के बाद ऊपर कमरे में दुआ कर रहे थे, जी हाँ, सात लोग थे, मुझे अच्छी तरह याद है, और उन्हें बपतिस्मा देने वालों में मैं भी शामिल था और एक और मेरे भाई वहाँ शामिल थे। तो हम दोनों ने बपतिस्मे दिए थे और हम उनके लिए ऊपर जाके दुआ कर रहे थे और उसी वक्त वो खुदा के रूह से भर गए थे और गैर ज़बानों में दुआ करने लग गए थे। तो ऐसे मोजज़ात, ऐसे काम बहुत कम होते हैं और इसके लिए उन खुदा के लोगों की ज़रूरत होती है जो खुदा की इस कुदरत से भरे हों और आगे देने के काबिल हों। क्योंकि अक्सर क्या होता है बेटा कि लोग जो हैं जब चर्चिस में अल्टर कॉल दी जाती है, स्पेशली पेंटिकॉस्टल जो चर्चेस हैं उसमें, तो हर एक उठ के सामने चला जाता है। उनकी ख्वाहिश होती है कि हमें भी पाक रूह का बपतिस्मा मिल जाए, हमें भी ये जो खुदा के रूह के जो इनाम है वो हमें मिल जाए। तो फिर क्या होता है, जब बहुत ज़्यादा लोग होते हैं तो जो खुदा का खादम इस काम के लिए आया होता है इम्पार्टेशन के लिए, वो सब पर क्योंकि हाथ रख नहीं पाता, तो वो क्या करते हैं, वो कह देते हैं जो पास्टर्स हैं यहाँ पर मौजूद वो भी हाथ आगे आ जाएं और इनके लिए दुआ करें, मैं भी दुआ, ताकि जो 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 सामने बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए उनको जल्दी जल्दी दुआ के ज़रिए से उनको वापस भेजा जा सके। लेकिन अजीज़ों, मैं आपसे इस बात को बहुत क्लियरली अपने तजर्बे और खुदा के कलाम के मुताबिक कहता हूँ कि अनलेस वो शख्स जो आप पे हाथ रख रहा है, अगर वो खुद खुदा की तरफ से मुकर्रर नहीं हुआ कि वो खुदा के रूह के फलों को आप में इम्पार्ट कर सके, तो आप वहाँ उस फल के लिए जिसके लिए आप आगे गए, बेशक आपका ईमान है खुदा आपको देगा, लेकिन आप वहाँ हासिल नहीं करते। और इसीलिए बहुत सारे लोग पेंटिकॉस्टल मीटिंग्स में जाके और वो ठोकर खा के वापस आ जाते हैं और कहते हैं कि लो मैंने तो कोई नहीं गैर ज़ुबानें मिली, मुझे तो कोई ऐसा फल नहीं मिल गया, ऐसा सॉरी ऐसा इनाम नहीं मिल गया जो पाक रूह के फल ऑपरेट हो, उससे मुझे नज़र आए कि मुझ में वो ताकत आ गई है पाक रूह की। उसकी रीज़न ये है कि।
आप नहीं जानते कि जो शख्स आप पे हाथ रख रहा है वो खुदा की तरफ से इस बात पे मुकर्रर है कि नहीं है। इसीलिए जब भी हम जाते हैं इस रूह के साथ जाएं, इस ख्याल के साथ जाएं कि खुदा हमें आज इस बरकत से भरे और उस शख्स को खुदा मेरे पास लाए जो खुद इस पाक रूह के फलों को इम्पार्ट करने के लिए खुदा की तरफ से मुकर्रर किया। और ये रसूल जो थे उनकी यही खिदमत थी, उनकी यही खिदमत थी। और वो क्या करते थे, जाके कलीसिया को पाक रूह के इनाम जो है उनको इम्पार्ट करते थे। सो खुदा का कलाम कहता है कि उन्होंने सिर्फ Yesu के नाम का बपतिस्मा लिया था, फिर उन्होंने उन पर हाथ रखे, यानी रसूलों ने उन पर हाथ रखे और उन्होंने रूहुल कुदुस पाया। अब वहां क्या हुआ, वहां फिर शमाऊन आगे आया। अमाल आठ बाब और उसके अठारहवीं आयत जी।
When Simon saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands, he offered them money
हम्म, पढ़ता जा।
and said, Give me also this ability, so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit.
अब यहाँ ये देखें, सीखने की बात है, क्योंकि मुझे ये तजर्बा दुबई में जब मैं खुदा की खिदमत में था एक ले लेमैन के से, तो वहाँ भी ऐसी ही एक सेमिनार तीन दिन का अरेंज किया गया था। और जो शख्स वहाँ आया था, मैं नाम नहीं लूँगा, उसका दावा था कि मैं जब हाथ रखूँगा तो आप पाक रूह के फलों से भर जाओगे। और उस सेमिनार में लोगों से उन्होंने फीस ली, किसी ने 500 दिरहम दिए, किसी ने 400 दिरहम दिए, और उसका ये दावा था कि आपने जो कुछ खुदा को दिया उसके मुताबिक आपको खुदा के रूह के फल इनाम मिल जाएंगे। और वो <clears throat> उन पर हाथ रख के दो तीन दिन चिल्लाता रहा। बहुत कम लोग थे जो खुदा के इन फलों से भरे थे। तो कुछ लोग इन खुदा के फलों को पैसों से ख़रीदना चाहते हैं, कुछ लोग ऐसे अख्तियार को पैसों से ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन खुदा को आपके पैसों की ज़रूरत नहीं है। खुदा को आपकी ज़रूरत है, खुदा को आपकी अवेलेबिलिटी की ज़रूरत है, एबिलिटी की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि ये जो शख्स है साइमन, ये उनसे एबिलिटी मांग रहा है कि मैं इस काबिल हो जाऊं, मुझे भी इख्तियार मिल जाए कि मैं लोगों पर हाथ रखूं और वो रूह का बपतिस्मा पाना शुरू हो जाए। लेकिन खुदा तो ऐसा नहीं है, वो आपकी अवेलेबिलिटी के साथ और आपकी रिलेशनशिप खुदा के साथ जो है, आपका जो वक्त खुदा के साथ गुजरता है, पाक रूह की हजूरी में आप कितना रहते हैं, उसके मुताबिक आपको एबल करता है किसी भी काम के लिए।
सो इसीलिए यहाँ जो हमें नज़र आता है और इसकी जो साइमन का जिक्र किया गया उसकी एक ये भी वजह है ताकि आप और मैं ये सीख सकें कि खुदा के रूह के फल और इसके इनाम जो हैं वो हमें किसी के हाथ रखने या बहुत सारे चंदा देने से या बहुत सारे पैसे देने से हमें नहीं मिलने। वो सिर्फ और सिर्फ खुदा की बख्शीश के तौर पर आपको मिल सकते हैं। इसलिए पतरस ने उसे रिब्यूक किया। वर्स ट्वेंटी पढ़ो बेटा।
Peter answered, May your money perish with you, because you thought you could buy the gift of God with money.
hmm सो यहाँ क्या पतरस ने कहा? <clears throat> उसने उससे कहा कि तेरे रुपए तेरे साथ गारत हों, इसलिए कि तूने खुदा की बख्शिश को रुपयों से हासिल करने का ख्याल किया। सो अजीज़ो, अगर हम इस ख्याल से जाते हैं कि मैं इस सेमिनार में जा रहा हूँ, इस जगह में जा रहा हूँ और मैं इतने पैसे भर के जा रहा हूँ, मेंबरशिप ले, लेके जा रहा हूँ, उसकी अपॉइंटमेंट लेके जा रहा हूँ, तो मुझे वहाँ जाकर ये मिल, मिलने वाला है, तो वहाँ हमें डिसअपॉइंटमेंट ही होती है। हम अगर इस ख्याल से जाएं कि खुदावंद मैं अपने आप को हम्बल करके खाली करके आया हूँ, तू मुझे अपने इनाम से भर दे, इस बख्शिश से भर दे, इस बख्शिश का इनाम मुझे भी दे दे, मेरे पास कुछ नहीं, सब कुछ तेरा ही है। तो इसीलिए जो शमाउन था उसे ये अख्तियार कभी भी नहीं मिल पाया और खुदा के कलाम में कहीं भी उसका दोबारा जिक्र नहीं है कि वो इस काबिल हो सका था, गो कि वो फिलिप्पुस के साथ साथ रहता था, लेकिन कहीं भी उसका जिक्र नहीं है कि वो इस काबिल हो पाया था कि वो खुदा के इस बात को वो ऑपरेट कर सके, खुदा का रूह उसके अंदर से ऑपरेट कर सके। और इसीलिए फिर सख्ती का कलाम जो है उसके बारे में खुदा के कलाम में लिखा इक्कीसवीं आयत से, तेरा इस अमर में ना हिस्सा है ना बुखरा, क्योंकि तेरा दिल खुदा के नज़दीक खालिस नहीं। जी हाँ अजीज़ो, खुदा आपके दिल पर निगाह करके, आपसे बात करके, आपकी डिज़ायर को देखकर और आपकी एबिलिटी को देखकर, आपकी जो अवेलेबिलिटी को देखकर खुदा आपको अपने रूह के इनाम, रूह के जो बख्शिश है वो देता है। सो <clears throat> उन्हें फिर वो कहते हैं कि बस अपनी इस बात से तौबा कर और खुदावंद से दुआ कर, शायद तेरे दिल के इस ख्याल की माफ़ी हो जाए, क्योंकि मैं देखता हूं कि तू पित्त की सी करवाहट और नाराज़गी के बंद में गिरफ्तार है। और वर्स 24 कहती है कि शमौन ने जवाब में कहा, मेरे लिए खुदा से दुआ करो कि जो बातें तुमने कही उनमें से कोई मुझे पेश ना आए। जी हाँ, वो डर गया, वो डर गया कि जो बातें तुमने मेरे मेरी इस गुनाह की वजह से जो बातें तुमने कही है वो मेरी ज़िंदगी में ना काम करे। सो अजीज़ो, जो खुदा का कलाम है जो ये हम अमाल की किताब को पढ़ते हैं, इसमें हमें कलीसिया की तरक्की के बारे में सीखने को मिल रहा है। इसमें हमें मिल रहा है कि इब्तदाई कलीसिया किस तरह से काम करती थी और इसमें हमने देखा कि उसमें हमने खुदा के लोगों को उनका बिहेवियर देखा। स्तिफनस ने मौत की परवाह नहीं की, Yesu को प्रोक्लेम किया। फिलिपस ने Yesu को प्रोक्लेम किया और उसने जाके लोगों के लोगों को खुदा की खुशखबरी का पैगाम सुनाया। पहले अपने आप को अवेलेबल करो, जब आप अवेलेबल करोगे खुदा आपको एबल कर देगा और आप इस तरह से हो जाओगे जैसे एक आम शख्स फिलिपस जाके और एक स्टिफ स्टिफनस जो था वो भी रसूलों में से शामिल नहीं था, वो ऐसे लोग जाके खुदा के बड़े बड़े अजीब और साइंस एंड वंडर्स के साथ खुदा की खिदमत करते हैं। क्या आप चाहते हैं कि खुदा आपकी ज़िंदगी में ऐसा काम करे? हम आपके लिए दुआ करते हैं और आप अपने आप को खुदा के हजूर झुकाएं। मेरे पास अख्तियार नहीं, खुदा के पास अख्तियार है और खुदावंद Yesu आपको अपनी रूह से भर सकता है और खुदावंद Yesu आपकी ज़रूरत के मुताबिक, आपकी सोच के मुताबिक, आपके दिल की डिज़ायर के मुताबिक आपको किसी ना किसी अपने रूह के फल से, अपने रूह के इनाम से भर सकता है। आपकी जो भी डिज़ायर है उसे खुदा के हजूर रखें। अगर आप पहले से तैयारी के साथ आए हैं तो आज ही आप खुदा उनसे इस बरकत को पा सकेंगे और अगर आपकी तैयारी नहीं तो फिर मैं फिर से कहूँगा, खुदा के साथ अपना रिश्ता बहाल करें। और इस पत इस शमाउन की तरह से जिसने बपतिस्मा तो ले लिया था लेकिन <clears throat> उसने अभी तक पाक रूह इनाम में नहीं पाया था। मसीही तो वो था लेकिन उसका दिल खुदा की मोहब्बत को जान नहीं पाया था, उसकी बख्शिश को जान नहीं पाया था। सो आए अपनी तैयारी के साथ अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ करते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा लश्करों के खुदा, तेरे हुजूर जितने भी बच्चे इस वक्त झुके हुए हैं, तेरे इस कलाम को सुनकर समझकर खुदावंदा उन सबको मैं तेरे हुजूर उठाता हूँ। खुदावंद, मैं नहीं जानता कि खुदावंद इनके दिल की क्या ख्वाहिश है, मैं नहीं जानता कि खुदावंद इनके दिल में इस वक्त क्या चल रहा है, लेकिन खुदावंद मैं इतना जानता हूँ कि तू इनके दिलों को जानता है। मैं इतना जानता हूँ कि तू ही पाक रूह इनके दिलों में, इनके सोचों में, इनके ख्यालों में, इनकी ज़िंदगियों में इस वक्त मौजूद है।
और खुदावंद पाक रूह, मैं तुझसे इल्तमास करता हूँ कि अपने रूह के फलों से, जो कि मोहब्बत है, और अपने रूह के इनाम से, जो कि बहुत सारे साइंस एंड वंडर्स हैं, खुदावंद अपने इन बच्चों को उनकी उस अवेलेबिलिटी के मुताबिक जिसे वो उस कमिट करके पूरा कर सकें, खुदावंद तू उन्हें अता कर। हाँ पाक रूह इन्हें छू ले, छू ले, छू ले पाक रूह, और इन अपने बच्चों की ज़िंदगियों में अभी से अपना काम शुरू कर दे। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आप पाक रूह छू ले, आप पाक रूह छू ले। खुदावंद Yesu तू ही इनको ये इनाम दे सकता है, पाक रूह तू ही इन्हें भर सकता है। इसलिए मैं अपने आप को खाली करता हूँ, हम्बल करता हूँ और तेरे हुजूर झुक जाता हूँ खुदावंद, कि मैं हाथ रखने वाला नहीं, बल्कि तेरा हाथ मेरे हाथ से पहले उनके सरों पर हो, जिन्हें तू आज अपने पाक रूह से भरने जा रहा है। छू Yesu नासरी, छू, छू, छू खुदावंद इन्हें। इफ्ता, इफ्ता खुदावंद इनकी ज़ुबान खोल दे खुदावंदा, ताकि तेरे साइंस वंडर्स को बयान कर सके, तेरी ज़ुबान में तुझसे बातें कर सके और तेरे नाम को लेके आगे बढ़ सके। हाँ खुदावंद, इनमें से कोई भी शमाऊन जैसा ना हो, बल्कि सब तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले हों। हाँ खुदावंद, इनके साथ ही खुदावंद मैं उन तमाम दुनिया में जो इस वक्त लोग परेशान हैं, किसी भी सबब से डिप्रेशन का, ऑपरेशन का शिकार हैं, उन्हें तेरे हुजूर उठाता हूँ। तेरी कुदरत, तेरी शांति, तेरा इत्मीनान उनकी ज़िंदगियों में आ जाए और हर एक खुदावंद इस वक्त तेरी तसल्ली से, तेरे इत्मीनान से भर जाए। खुदावंद वो तमाम बहन भाई जो किसी भी जिस्मानी बीमारी के सबब से तकलीफ़ उठा रहे हैं, उन सब को मैं तेरे हुजूर उठाता हूँ। उन बहनों को खुदावंद जो ऐसी तकलीफ़ों में है, उन बेटियों को जो ऐसी तकलीफ़ों में है जो वो किसी से बयान नहीं कर सकते, खुदावंद तू अभी उन्हें छू ले और खुदावंद उस औरत की तरह से जिसने तेरा पल्ला छुआ था और उसकी ब्लीडिंग बंद हो गई थी, खुदावंद इन बेटियों पर अपना तरस खा, हर तरह का दर्द, हर तरह की बीमारी उनके जिस्मों से जाती रहे। और मेरे वो भाई और बहनें जो अपने हाइपर एसिडिटी का शिकार हैं, जिनके पेट ख़राब रहते और हाजमा ख़राब रहता है, डकारें और पेट में से आवाज़ें लगी रहती हैं। आज खुदा मैं उन्हें तेरे हजूर उठाता हूँ, उन्हें छू दे और मुकम्मल शिफा दे दे। हाँ खुदावंद, तू इन बच्चों को छू रहा है और तेरी शिफा जारी है खुदावंद। तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। और खुदावंद, दो बेटियाँ और एक बेटा जो डर की रूह से जी रहे हैं, हर काम करने से पहले डरते हैं खुदावंद। सारी डर की रूह तुझे Yesu के नाम से हुक्म देता हूँ, इन दोनों बेटियों से और इस बेटे से हमेशा के लिए दूर हो जा। खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने आज इन्हें छू दिया है और खुदा ने इनके बदन से इस तकलीफ़ को दूर कर दिया है। खुदा जो कोरोना के सबब से, जो इस मुसीबत के सबब से दुनिया में इस वक्त दुखी लोग हैं, जो बुखार में है, जो सीने की तकलीफ़ में है, जो सांस की तकलीफ़ में है, जो वेंटिलेटर्स पर है खुदा सबको खुदा जो इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन्हें मैं तेरे हजूर उठाता हूँ खुदा उनके लिए भी जो खुदा जो देख रहे हैं, उनके रिश्तेदारों के को भी तेरे हजूर उठाता हूँ, अगर वो कोई ऐसी तकलीफ़ में। अपने लहू को जारी कर और उन्हें मुकम्मल शिफा दे, ताकि वो बाहर आएँ और तेरे नाम को इज़्ज़त जलाल दें और तेरे नाम की गवाही दें खुदावंद। गैर कौमों में से अगर कोई इस कलाम को सुन रहा है, देख रहा है, तो अपनी शिफा को जारी कर दे खुदावंदा, ताकि वो तुझ पर ईमान लाएँ कि तू ही कादिर मुतलक है। जैसे सामरी लोग तेरे पास आ गए, इनके घरों में भी तेरे नाम से खुशी मनाई जाए। हाँ खुदावंद, मैं उन सब को भी जो इन तकलीफ़ों में से गुज़र रहे हैं तेरे हजूर उठाता हूँ। और खुदावंद ख़ास तौर पे उन बहनों के लिए जो बदरूहों से सताई जाती हैं, जो मज़ारों पर जाकर फंस गई, खुदावंद उनको ख़ास तौर पर तेरे हजूर उठाता हूँ कि उनकी हर एक को इस गंदी रूहों से आज़ाद कर और उन्हें आज़ाद कर करके खुदा उन्हें बता कि तू उन्हें प्यार करता है। हाँ Yesu जी, तू उन्हें प्यार करता है, ताकि वो तेरे नाम से तेरी शुक्रगुजारी कर सके। तेरा शुक्र हो खुदावंदा। अब आसमानी जहाँ जहाँ तेरी ये आवाज़ पहुँचे, जिस कान तक तेरी ये आवाज़ पहुँचे, वो तुझ पर ईमान लाएँ और तुझे जाने कि तू ही कादिर मुतलक है, तू ही शाफी है, तू ही यहोवा राफ़ा है, और वो तुझ पर ईमान लाएँ और तुझ में तरक्की करें। हाँ खुदावंदा, हर तरह की डर की रूह को, हर तरह की बीमारी की रूह को हर एक से दूर कर। हम सबको सुनने वाले कान दे, रिसीव करने वाला दिल दे, समझने वाला दिमाग दे और अमल करने के लिए अपनी पाक रूह की ताकत दे, ताकि तेरी मर्ज़ी के मुताबिक चल सकें। Yesu मसीह नासरी के नाम से आमीन। आमीन।
जी
Thank you pastor ji. I hope आप इस कलाम से आज ब्लेस हुए हो और खुदावंद ने आप पास्टर जी के थ्रू आपसे बात की है। Uh, अगर आप इस कलाम की कॉपी हासिल करना चाहते हैं तो www.youtube.com slash community Christ पे जाए। आपको एड्रेस अभी दिखेगा स्क्रीन पे www.youtube.com slash community Christ और अगर आपकी कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है या कोई टेस्टिमनी है जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं तो आप फेसबुक पे Community of Christ Church Bath search करें। लिंक भी आपकी स्क्रीन पे इस वक्त रहेगा। फेसबुक पे Community of Christ Church Bath को सर्च करें। Thank you pastor ji and thank you to all of you for watching.
God bless.
Have a nice day. See you next time.
Thank you बेटा। Thank you everybody who was watching and share it with your friends and family so more and more people could be benefited from it. In the name of Jesus, God bless you all. Thank you.